स्वागत है आपका YouTube channel MS classes में। आज हम इस वीडियो के ज़रिए बात करेंगे भाषाई मानवविज्ञान के बारे में, जो कि मानव विज्ञान की एक उपशाखा है। जैसा कि हम देखते हैं कि भाषाई मानवविज्ञान के अंतर्गत भाषा और संस्कृति के बीच अंतर संबंधों का अध्ययन किया जाता है और साथ ही यह भी बोल सकते हैं कि भाषा संस्कृति का संवाहक है और साथ ही साथ भाषा एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी और एक स्थान से दूसरे स्थान में पहुंचती। इस प्रकार से हम देखते हैं कि भाषा और संस्कृति में बहुत कुछ समानताएं भी हैं और वह एक दूसरे पर आश्रित भी है। जैसा कि हम इस प्रकार से भी बोल सकते हैं कि एक विशेष भाषा में एक विशेष प्रकार की संस्कृति का निर्माण होता है। इस तरह से हम देखते हैं कि भाषा और संस्कृति साथ साथ चलती है। भाषाई श्रेणियों को अगर हम देखें तो हम यह जान पाएंगे कि भाषा श्रेणियों के द्वारा भाषा बोलने वाले व्यक्ति की मस्तिष्क तक भी पहुंचा जा सकता है और हमें भाषाई श्रेणियों के द्वारा ऐतिहासिक ज्ञान का भी बोध होता है। इस तरह हम बोल सकते हैं कि भाषाई मानवविज्ञान मानव विज्ञान में अपनी एक अलग पहचान बनाने में भी सफल है। और हम यह भी जानते हैं कि विश्व में मानव ही एक ऐसा प्राणी है जिसके द्वारा शाब्दिक और अशाब्दिक संकेतों का आविष्कार किया गया है। और साथ ही साथ हम बोल सकते हैं कि शाब्दिक संकेतों के विकास करने में मानव द्वारा ध्वनि उत्पन्न करने और ध्वनियों के संयोग पर विशेष ध्यान दिया गया है। अशाब्दिक संकेतों को देखते हैं तो बोल सकते हैं कि अशाब्दिक संकेतों को मानव अंगों और हाव भाव से भेजता है। साथ ही साथ हम देखते हैं कि विश्व में जितने भी अशाब्दिक संकेत हैं, भेजने का संकेत है, सभी मानव के अंग एक समान ही होते हैं। और साथ ही साथ हम यह भी देखते हैं कि विश्व की सभी भाषाओं के संरचनात्मक सिद्धांत एक समान ही पाई जाती है। और हम यह भी बोल सकते हैं कि प्रत्येक समाज के मानव के मस्तिष्क में हो रहे विरोध को ध्यान में रखते हुए ही भाषा को संचालित किया जाता है। जैसे कि हम बोल सकते हैं कि ऊंच नीच, ऊपर नीचे, अपना पराया, माता पिता और भाई बहन। प्राकृतिक संस्कृति इसी दोहरी विरोधात्मक व्यवस्था द्वारा प्रत्येक भाषाई समूह अपने सदस्यों के मस्तिष्क को संचालित करती है। इस प्रकार से हम तो जाने भाषाई मानवविज्ञान क्या है।
अगर हम विषय वस्तु की ओर ध्यान दें तो हम जान पाएंगे कि इनकी भी कई विषय वस्तु हैं। जैसे हम पहले विषय वस्तु की बात करें तो हम जान पाएंगे कि भारत में भाषा के आधार पर मानव समूह का वर्गीकरण किया गया। तो दूसरी, भाषा की उत्पत्ति और विकास जैसे तत्वों का अध्ययन करना। तीसरी, कि किसी भी विभाग में भाषा समूह के सामाजिक और सांस्कृतिक का अध्ययन करना। चौथी विषय वस्तु की अगर बात करें हम तो जानेंगे कि एक भाषा दूसरी भाषा के संपर्क में आने पर उसके परिणामों को भी जाना जाता है। पांचवी, अशाब्दिक व्यवहारों और उनके संकेतों का भी अध्ययन किया जाता है। भाषाई मानव विज्ञान की विषय वस्तु के बारे में बात करें तो हम जान पाएंगे कि भाषा की संरचनात्मक विशेषताओं का भी अध्ययन किया जाता है। इस प्रकार से भाषाई मानव विज्ञान की कई विषय वस्तु को हम देखते हैं। इस तरह से तो आज जाना कि भाषाई मानव विज्ञान क्या है, उनकी कौन-कौन सी विषय वस्तु है। आज के लिए बस इतने ही। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और टॉपिक के साथ।